अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही झटपट बनने वाली चमचम मिठाई की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। पहले हम इसकी चाशनी तैयार कर लेंगे। तो चाशनी तैयार करने के लिए मैंने एक कप पानी लिया है और इसे मैं गर्म कर लूँगी। अच्छे से गर्म जब हो जाएगा तो इसमें हाफ़ कप चीनी ऐड कर देंगे। तो चीनी ऐड कर दिया है फ्रेंड्स, बट मेरा कैमरा ऑन नहीं हो पा कैमरा ऑन नहीं हो पाया था, बट मैंने हाफ़ कप चीनी लिया है, इसे ऐड कर दिया। इसे हम खूब अच्छे से उबाल लेंगे और जब उबाल आ जाएगा तो इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देंगे। ज़्यादा नहीं ऐड करना, बस थोड़ा सा ही ऐड करना है हमें। तो चीनी को हम दो तीन मिनट पकाएंगे तो अच्छी सी चाशनी हमारी तैयार हो जाएगी। एक दो तार की चाशनी हमें नहीं चाहिए, बस इतनी चाहिए कि हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए। मैं दिखाऊंगी आपको किस तरीके की हमें बनानी है, किस तरीके की तैयार करनी है। तो देखिए हमारा अच्छा सा तैयार हो गया चाशनी। तो दिखाती हूँ मैं, हल्की हल्की सी सटती है बस हाथ में, इतनी ही हमें चाहिए। तो ये तैयार हो गई है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे हम और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इस जब तक ये ठंडा हो रहा है हम इसके आगे की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़े चम्मच मलाई लिया है। जब हम दूध को बॉईल करते जो मलाई आती है, तो मैंने दो तीन दिन की मलाई ली है और ये बहुत ताज़ी मलाई है, ज़्यादा दिन की मलाई नहीं है। तो इसमें हम तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। मिल्क पाउडर आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे, थोड़े से कटे हुए बादाम, कटे हुए काजू और थोड़े से मैंने किशमिश लिया है, इसे भी ऐड कर दिया है। आप अपनी पसंद का कोई सा भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मिल्क पाउडर और मलाई को अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है। पाउडर है और लिक्विड है तो बहुत अच्छे से मिक्स करना है हमें। तो ये बहुत अच्छा सा मिक्स हो गया है। तो इस पॉइंट पे मैं इसमें दो चम्मच के करीब जो नारियल का बुरादा आता है वो ऐड कर देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, टेस्ट हमारा बढ़ जाता है इससे। तो इसे भी खूब अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर देना है और मिक्स करके हम इसे एक साइड पे रख देंगे। इसे एक साइड रख देते हैं। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड लिया है और ब्रेड को हम एक ग्लास के हेल्प से कट कर लेंगे। राउंड शेप में हमें कट करना है तो ग्लास से बहुत अच्छे से ये कट हो जाती है, राउंड शेप में निकल भी जाती है बहुत इजीली हमारी। तो देखिए इस तरीके से राउंड शेप में कट गया और बहुत अच्छे से हमारे ब्रेड के राउंड पीसेस निकल गए हैं। तो इसी तरीके से और भी हमें कट कर लेना है। आपको जितनी बनानी हो उतनी उसी हिसाब से आप उतना ब्रेड ले लीजिएगा और इस तरीके से राउंड शेप में कट करके इसी तरीके से मैंने सभी को कट कर लिया है। ब्रेड के हम एक पीस लेंगे और इसमें से मलाई जो हमने बनाया है उसमें से एक बड़ा चम्मच इस तरीके से एक लेयर जैसी बना लेंगे। इस पर हम अच्छे से इसे फैला लेंगे।
और एक ब्रेड का और पीस लेंगे और इस तरीके से ऊपर से रख देंगे और उसके बाद थोड़ा सा इसे अच्छे से सेट कर लेंगे हम। और अच्छे से सेट करने के बाद इसे हम चाशनी में डिप करेंगे। और चाशनी बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए, गर्म नहीं होनी चाहिए थोड़ी सी भी ये। और चाशनी में डिप करने के बाद हम इस तरीके से निकाल लेंगे, तुरंत ही निकाल लेना है हमें, इसे छोड़ना नहीं है चाशनी में, तुरंत हम निकाल लेंगे। और निकाल के नारियल के बुरादे में जो भी एक्सेस होगा, जो हमारा सीरम है उसमें हम निकाल लेंगे, झाड़ के हम निकाल लेंगे इस तरीके से। और नारियल के बुरादे में इस तरीके से अच्छे से हमें कोट करना है, बहुत अच्छे से कोट करना है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। इसी तरीके से मैं एक और बना के दिखा देती हूँ आपको।
मम्मा।
देखिए इस तरीके से हमें ब्रेड लेना है और चाशनी में हम डिप करेंगे।
बोलो करके।
और इस तरीके से मैंने जो भी एक्स्ट्रा चाशनी थी उसे निकाल लिया है और इस तरीके से नारियल के बुरादे में कोट कर देंगे और यह हमारा तैयार है। तो देखिए, और इसी तरीके से मैंने सभी को बना लिया है। बहुत ही झटपट, बहुत ही टेस्टी मिठाई बन के तैयार हो जाती है। कोई यकीन नहीं करेगा फ्रेंड्स कि आपने ये इसे ब्रेड से बनाया है। तो मैंने चेरी का यूज़ किया है यहाँ पे। चेरी को दो भाग में मैंने कट कर लिया है और थोड़े से रेड टूटी फ्रूटी से इसे डेकोरेट कर दिया है। माशाल्लाह से देखने में कितनी खूबसूरत लग रही है ये। बहुत ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार बनाएंगे तो दिल खुश हो जाएगा आपका। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।